नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobile News चौबीस और मैं हूं नीरज कुमार। वक्त हो गया है दिन भर के बड़ी खबरों की। और बड़ी खबरों में पहले नंबर पर है, कोरोना समस्या के बीच दस दिन के बाद विश्व स्वास्थ्य सभा का सत्र शुरू होने वाला है, जहां ऐसे में कोरोना को लेकर पारदर्शिता और जांच की आवाजें पहले से ही ज्यादा तेज हो गई है। गौरतलब है कि कोरोना की शुरुआत पिछले साल चीन के वुहान शहर से हुई थी। और बड़ी खबरों में दूसरे नंबर पर है, इराक के पूर्व जासूस प्रमुख मुस्तफा करहेमी ने इराक के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है, जहां इसके लिए करहेमी को पहले ही नामित किया गया था। और बड़ी खबरों में तीसरे नंबर पर है, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi द्वारा दिए गए बयान को लेकर भाजपा नेता डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि हमारी सरकार विपक्ष के सभी प्रकार के सुझावों का स्वागत करती है, लेकिन यह रचनात्मक और पर्याप्त होना चाहिए। इसके आगे उन्होंने कहा कि rahul gandhi बिना तथ्यों को जाने हुए मीडिया के सामने आते हैं। और बड़ी खबरों में चौथे नंबर पर है, महाराष्ट्र में होने वाले आगामी द्विवार्षिक विधान परिषद चुनाव के लिए बीजेपी ने आज अपने चार उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। गौरतलब है कि महाराष्ट्र में नौ राज्य विधानसभा परिषदों पर इक्कीस मई को चुनाव होंगे। और बड़ी खबरों में पांचवें नंबर पर है, एन जी टी ने आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में गैस रिसाव के मामले में एल जी पॉलीमर इंडिया पर पचास करोड़ का अंतरिम फाइन लगाते हुए केंद्र और कंपनी सहित अन्य से जवाब मांगा है। और बड़ी खबरों में छठे नंबर पर है, कर्नाटक के मंगलुरु में आज प्रवासी मजदूरों ने अपने गृह राज्य वापस भेजे जाने को लेकर रेलवे स्टेशन के बाहर बैठक किया। इन मजदूरों के हाथों में we want go to home का बैनर लगा हुआ था। इनकी मांग है कि इन्हें घर पहुंचाने के लिए स्पेशल ट्रेन चलाई जाए। और बड़ी खबरों में सातवें नंबर पर है, सेबी में काम करने वाले एक मैनेजर को कोरोना होने की खबर सामने आने के बाद मुंबई स्थित सेबी के हेडक्वार्टर को दस मई तक के लिए सील कर दिया गया है और सभी कर्मचारियों को घर से काम करने का निर्देश दिया गया है। और बड़ी खबरों में आठवें नंबर पर है, सुप्रीम कोर्ट ने लॉकडाउन में प्राइवेट कॉलेजों में छात्रों को फीस देने में छूट दिलाने से साफ इनकार करते हुए कहा कि अगर कॉलेजों को फीस नहीं मिलेगी तो वो कैसे चलेंगे, अपने स्टाफ को वेतन कहां से देंगे। गौरतलब है कि लॉकडाउन में सभी स्कूल कॉलेज बंद पड़े हुए हैं और कई छात्र अपनी फीस को लेकर असमंजस में हैं। और बड़ी खबरों में नौवें नंबर पर है, देश में तेजी से बढ़ते कोरोना के मामले के मद्देनजर महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे सरकार ने राज्य के रेड जोन वाले इलाकों में लॉकडाउन बढ़ाने के संकेत दिए हैं, जहां पार्टी नेताओं के साथ हुई बैठक को संबोधित करते हुए ठाकरे ने कहा कि रेड जोन वाले क्षेत्रों में मई के आखिरी तक लॉकडाउन बढ़ाया जा सकता है। और बड़ी खबरों में दसवें नंबर पर है, सिंगापुर से करीब दो सौ इकतीस भारतीय यात्रियों को लेकर एयर इंडिया की पहली रेस्क्यू फ्लाइट दिल्ली के आई जी आई एयरपोर्ट पहुंची, जहां भारत लौटते ही यात्रियों के चेहरे पर खुशी दिखाई दे रही थी।
और बड़ी खबरों में ग्यारहवें नंबर पर है, बिहार में भी कोरोना तेजी से अपना पैर पसार रहा है, जहां राज्य के समस्तीपुर जिले में आज कोरोना के छह नए मामले सामने आने के बाद बिहार में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़कर पाँच सौ छप्पन हो गई है। और बड़ी खबरों में बारहवें नंबर पर है, लॉकडाउन के बीच मध्य प्रदेश की खाली विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। इस बीच प्रदेश के senior I A S officer additional chief secretary Veera Rana को राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी की जिम्मेदारी दी गई है। और बड़ी खबरों में तेरहवें नंबर पर है, गुजरात में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के तीन सौ अट्ठासी नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद राज्य में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़कर सात हजार तेरह हो गई है। आपको बता दें कि देश भर में महाराष्ट्र के बाद गुजरात में सबसे ज्यादा कोरोना के मामले सामने आए हैं। और बड़ी खबरों में चौदहवें नंबर पर है, उड़ीसा के सूरत से लौटे छब्बीस लोगों को कोरोना होने की खबर सामने आने के बाद राज्य में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़कर दो सौ पैंतालीस हो गई। जानकारी के मुताबिक राज्य में कोरोना के छब्बीस नए मामलों में नौ गंजम से, पांच केंद्रपाड़ा से और दो भद्रक जिला से है। और बड़ी खबरों में पंद्रहवें नंबर पर है, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने मार्च अप्रैल के दौरान पाँच पॉइंट छह छह लाख करोड़ रुपए के ऋण को मंजूर किया है। बताया जा रहा है कि लॉकडाउन हटाए जाने के तुरंत बाद इनका वितरण शुरू हो जाएगा, जिससे आर्थिक चहल पहल में तेजी आएगी। और बड़ी खबरों में सोलहवें नंबर पर है, मर्चेंट पेमेंट और lending network provider company Bharat Pay ने दो साउंड बेस्ड एप्लीकेशन की पेशकश की है, जो कोरोना समस्या के बीच खाता धारकों को अपने फोन को छुए बिना लेन देन करने में सक्षम बनाएगा। और बड़ी खबरों में सत्रहवें नंबर पर है, एक रिसर्च के मुताबिक लगभग चालीस से उन्यासी वर्ष की उम्र में जो व्यक्ति किसी प्रकार के शारीरिक कामकाज या व्यायाम करते हैं, उन लोगों में लंबे या लगातार अस्पताल में भर्ती होने की संभावना कम होती है। और बड़ी खबरों में अठारहवें नंबर पर है, इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली को लगता है कि खाली स्टेडियम में लॉकडाउन के बाद क्रिकेट खेला जाना संभव है, जहां इस बारे में उन्होंने कहा कि खिलाड़ी खाली स्टेडियम में भी खेलें तो इससे उनके इंटेंसिटी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इस खेल में जो रियल मैजिक है वो कहीं खो जाएगा। और बड़ी खबरों में उन्नीसवें नंबर पर है, खबर है कि बॉलीवुड अभिनेता अजय देवगन और कार्तिक आर्यन की दो बड़ी फिल्मों के सीक्वल फाइनल हो चुके हैं, जिस पर मेकर भूषण कुमार ने मोहर भी लगा दी है। और बड़ी खबरों में बीसवें नंबर पर है, साल दो हज़ार बीस के सत्रहवें हफ्ते की रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर रामायण ने शहरी और ग्रामीण इलाकों में नंबर वन शो का खिताब हासिल किया है। वहीं इस सूची में महाभारत दूसरे स्थान पर रहा है।
तो ये थी दिन भर की बड़ी खबरें और ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है, घंटी है, उसे भी दबा दीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप रह सकें अपडेट।